आईए आज इन मचलियों को इस नए एकवेरियम सेटप में रखते हैं मैंने पहले ही इन्हें एकली में कर लिया है कभी भी बड़े आकार के सिकलेट को क्रेफिश के साथ न रखें क्योंकि वे अक्सर मोल्टिंग करते समय क्रेफिश को मार देते हैं मैं इन्हें जल्दी ही दूसरे टैंक में डाल दूँगा मुझे यकीन है कि अगर हम एंजल्द फिश और क्रेफिश को एक साथ छोटे टैंक में रखेंगे तो क्रेफिश इस निश्चित रूप से इन एंजल्द फिश को मार देंगे देखते हैं आगे क्या होता है कुछ दिनों के बाद ऐसा हुआ हालांकि यह बचने में काम्याब रही इसलिए हमेशा सावधान रहें इसने प्लेको मचली की पूँच को भी काट लिया है लेकिन प्लेको सार्डी मचली है यह निश्चित रूप से बच जाएगी आशा करता हूँ आपको इस वीडियो से कुछ रोचक जानकारिया मिली होगी लीज लाइक एंड सब्सक्राइब और हमारे पिछले वीडियो पे लाइक्स और कमेंट्स के लिए धन्यवाद आपका दिन शुभ हो